ले आओ ना एक हजार लड़कियों को सामने ले आओ ना, हम उनके साथ में आज भी मैं खुद जाऊंगी उनके साथ में अगर वो प्रूफ लेके आऊंगी तो।
हाँ।
मेरी तो जी यही राय है, क्या नाम है, अगर उनके साथ प्रूफ है ना, उनके पास प्रूफ है और तो उनको प्रूफ दे देने चाहिए। अगर brijbhushan जी के नाम गलत थे, उन्होंने बलात्कार किया है, वो सबसे बड़ी गलत बात थी उनकी, तो उनको सज़ा मिलनी चाहिए अगर उनके साथ उनके पास प्रूफ है तो। देखो ब्रज-, brijbhushan जी हमारे कोई चाचा ताऊ तो लगते नहीं, या कोई माँ हमें घर पर खाना तो लेकर नहीं आते कि हम उसकी तरफ बोल रहे हैं ना, हमें कोई और सपोर्ट किसी चीज़ की।
हम भी
घ-, घर हमेशा हर, हर आदमी का घर अपने घर से ही चलता है।
जिस तरीके से आपने हमें बताया हमें भी दुख हुआ, काफ़ी संघर्षपूर्ण आपका जीवन रहा होगा, फिर भी आज आप अपने बेटे को पहलवानी कुश्ती के गुण सिखा रही हैं, उसके पीछे की रीजन क्या है?
हाँ जी मेरे, हम यही स-, तभी तो सिखा रहे हैं। हाँ, जो सो भाई खानदानी पहलवानी है, कल पहल, कल पहलवान हो जाओगा तो देश का नाम करेगा भाई, कहीं नौकरी लग जाएगा, अपने पैरों पे खड़े हो जाएगा, नशा पता नहीं करेगा, इसलिए तो लेके आ रहे हैं। और दो साल हो गए मेरे को यहाँ लगातार लेते लेके आती हूँ, अकेली लेडी जाती हूँ। अगर मुझे ऐसा लगा ना अखाड़ा में ये काम हुआ है तो मैं भी क्यों आती यहाँ पे, मुझे भी डर लगता है यहाँ पे आते हुए।
तो क्या, क्या लगता है आपको कि हर कोच ऐसा होता है या हर कोई ऐसा होता है जैसा नेताजी पे आरोप लग रहा है?
कोच तो मेरे ससुर भी थे,
हम्म,
फिर तो हम उनके साथ में भी नहीं रहा रहे,
हम्म,
और कोच ये भी हैं।
हाँ,
फिर अगर ऐसा डर लगा कर तो कोई लड़की आप, कोई माँ बाप अपने ना लड़का ने भेजेगा ना लड़की ने भेजेगा ना खुद आओगा।
तो अभी इन्होंने जो बात कही कि भाई एक हज़ार लड़कियों के साथ ऐसा हुआ, सामने नहीं आ रही हैं डर के वजह से, तो क्या लगता है आरोपों में कितनी सत्यता है कि लड़कियों में इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो सामने आके सामना कर पाएँ?
क्यों नहीं होती जी हिम्मत, नहीं बताओ, जब धरने पर बैठ गए तो हिम्मत भी होनी चाहिए।
हम्म, तो ये हिम्मत अभी दो हज़ार बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, अठारह में क्यों नहीं आई हिम्मत, दो हज़ार बीस में क्यों नहीं, दो हज़ार तेईस में क्यों हिम्मत आई?
वो नाबालिग तो थी नहीं जी, उन्हें आना चाहिए, आज भी आना चाहिए, उन्हें पहले भी आना चाहिए था। अगर उनके साथ ऐसा हुआ तो उन्हें जब हुआ उनके साथ जब भी आना चाहिए था, आज भी आना चाहिए था।
हम्म,
brijbhushan जी ऐसा तो है नहीं, एक मौत तो देवेंगे अगर मारेंगे तो लड़कियां ना, और कुछ तो करेंगे, इस तो ऊपर तो कुछ कर नहीं सकता।
हम्म।
मौत तो एक दिन आनी ही आनी है।
कल ही vineshphogat जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रही थी कि भाई हमारे पास तो निन्यानवे परसेंट महिलाएं आ रही हैं बहुत सी, वो कह रही हैं कि समाज की निन्यानवे प्रतिशत महिलाओं, महिलाओं के साथ ऐसा शोषण होता है, लेकिन वो शर्मवश या डर, डर की वजह से सामने नहीं आती। क्या आपको लगता है निन्यानवे परसेंट महिलाएं शोषण का शिकार हो रही हैं समाज में?
नहीं जी, नहीं, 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 नहीं होती, नहीं होती ऐसा। अगर लेडी चाहोगी ना जब होगा ऐसा। देखो मैं कुछ हादसा का तो कहती नहीं, कुछ हादसे तो ऐसे हुए हैं संसार में, उनका नहीं कह सकते हम, चलते चलते भी हो जावे। पर जब है ना, ना आप चार साल के बच्चे ना तो हम भेजते नहीं अखाड़े में, बारह तेरह साल के बच्चे ना भेजा। हर जब भी नू बोलांगे बेटा के नाम है, अगर तेरे को कुछ करे, कुछ तेरे को कुछ बताए तो घर आके बताना। पा-, बा-, नाबालिग तो थी नहीं मैं, और ना आज वह नाबालिग, उनने आना चाहिए लड़कियां ने। अगर उनके पास प्रूफ है तो उनको लड़कियों को आना चाहिए। ऐसे हमारे बच्चे पर बेसर पड़ रहा है वहाँ बैठे हुए।
तो क्या कहना, जैसे आपका बच्चा कुश्ती सीख रहा है तो क्या नुकसान हो रहा है आपके बच्चे का? क्योंकि अभी चैंपियनशिप बंद है, कोई भी।
नुकसान तो बस नहीं, नुकसान तो बस बच्चे का, मेरा तो छोटा बच्चा जी, वो ना के बड़े बड़े बच्चे हैं के नाम है, कोई बीस साल का, कोई इक्कीस साल का, जिनकी ट्रायल होनी थी, जिन आर्मी में, एयरफोर्स में, नेवी में, रेलवे में लगना था, उनकी तो उम्र जान लग रही है ना। पता नहीं कैसे कैसे बच्चा ने के नाम है, जैसे मैं पाल रही हूँ, अगले माँ बाप भी ऐसे पालते होंगे। उनका तो बहुत नुकसान हो गया ना, उनका नुकसान तो मैं थोड़ी नहीं भर देंगे, सारी जिंदगी उनका घर थोड़ी नहीं चला देंगे।
सही बात कंपटीशन नहीं मिलेगा तो कैसे?
क्या कहेंगे?
कंपटीशन नहीं मिलेगा और वो नहीं होगा तो कैसे नौकरी मिलेगी, कैसे ये मिलेगा? ठीक है ना?
तो बहन जी को आप कैसे जानते हैं?
मैं जो मेरे जगदीश कोच साहब हैं, चांदरू पखाड़े में पहलवानी करा रहे थे, मैं उनका स्टूडेंट रहा हूँ, डिग्गल गांव से नहीं हैं, उनके लड़के की है।
अच्छा
ठीक है, हाँ, अब यहाँ पहलवानी कराने लाते हैं। अभी कोच साहब छः दिन पहले गुजरे हैं।
अच्छा, हरियाणा में आप कहाँ से हैं?
मैं तो, मैं तो जींद की हूँ जी, और शादी मेरी डिगल कर रखी है। हाँ जी।
तो जैसा कि सुनने में आ रहा है, बहुत से लोग कह रहे हैं कि भाई जो कुश्ती अपनी जगह है, आरोप अपनी जगह है, लेकिन जो चैंपियनशिप हो रही थी, जो छोटे-छोटे कंपटीशन हो रहे थे नेशनल लेवल के, वो नहीं रुकना चाहिए। तो क्या
रुकने नहीं चाहिए। एक बात बताओ जी, वहाँ रुक गए ना जो बच्चे रह गए, वह जो साक्षी मलिक है भाई, योगेश्वर, जो बड़े बड़े हमारे जो पहलवान हैं, वह को से खाने न देने जाओगे इन्हें, उनका तो घर बर्बाद हो जाएगा ना। वह को से परमानेंट उनका घर चला देंगे। ठीक है भाई, जंतर मंतर पे बैठे रहो, ये जो रुकावट हो रही है बच्चा में के नाम वो मत करो। अब आपका फैसला भाई लेकर बैठे हो तो उसने भाई जन बैठे रहो।
क्या आप एक महिला हैं और महिला सशक्तिकरण को आप भी अच्छे से जानती होंगी कि कानून कितने तरीके आज महिलाओं के पक्ष में है, सरकार कितना फेवर कर रही है, कानून कितना फेवर कर रही है, उसके बाद भी महिलाएं, पहलवान महिलाएं अगर आठ साल तक मौन रहती हैं तो उनके पीछे का क्या डर था जो चुप थी आठ साल, नौ साल, दस साल?
ये तो जी उनको पता है कि किस वजह से चुप थी, कोई तो रीजन है ना वो जिस वजह से चुप थी। उनको होना नहीं चाहिए था चुप, उनको आगे आना चाहिए था।
उसी टाइम
हाँ, लेकिन सभी आ,
ये नु बताओ, ये जो बड़े बड़े पहलवान बैठे हैं ना, ये वो कॉमनवेल्थ भी लड़ा है, ये ओलंपिक भी लड़के आए हैं, सब कुछ करके आए, हम तो यहीं पे हाँ, तो इनके पास तो ये पहले क्यों नहीं आए हैं? और चल ये भी, भी आगे तो सबूत लेकर भाई धरना खत्म करो, और जो बला, जिसने बलात्कार कराया brijbhushan सिंह ने, उसने ज-, अ, जेल में या उनको मौत दो, यही हो सकती है बस।
लेकिन अभी अभी इन्होंने बहुत बड़ी बात करी, निन्यानवे प्रतिशत महिला शोषण का शिकार हो रही है, उससे पहले एक हज़ार लड़कियों का बलात्कार हुआ।
अगर प्रूफ हो तो
क्या आपको नहीं लगता कि उन लड़कियों के परिवार पर क्या गुजरी होगी जो आज पहलवानी के गुण सीखने यहाँ आ रही हैं, अखाड़ों में जा रही हैं, हिम्मत दिखाकर आज वो पहलवानी कर रही हैं?
जो ग-, ग-, जो गुरु है ना, उनमें मतलब बच्चे हैं ना, उनकी गुरुओं की बात नहीं मानेंगे। ये आप सबके बीच में जाकर ना के नाम है इंटरव्यू लियो पहलवान जी कोच साहब का क्या नाम, सब बच्चे सुन रही हैं, तो वो कैसे डरेंगे, वो उन तक कैसे के नाम है बच्चे।
उन पर तो बहुत इफेक्ट पड़ता है ना बच्चों के ऊपर, तो क्या नाम है।
नहीं, कुछ महिला पहलवानों का ये भी कहना है अब तो हमें घर पे भी संदेह की दृष्टि से देखने देखा जा रहा है, हमारे पापा पूछने लगते हैं कि तुम्हारे साथ तो ऐसा नहीं हुआ। तो ऐसी घटनाएं घट रही हैं ना जब से इन्होंने एक हज़ार लड़कियों का नाम लिया है।
ये तो होना नहीं चाहिए ना जी, जैसे पापा पूछ रहे हैं भाई सब पहलवानी कर रही हैं, हर फील्ड में लड़कियां आजकल तो। आप ये देखो सब चीज़ में कोई भी है, हर चीज़ में क्या नाम नौकरी कर रही हैं लड़कियां, को सी कम है आजकल की महिला। तो ऐसा सारे सारी चीज़ में सब फील्ड में पूरा मोहन लग गया ना, रेलवे में, एयरफोर्स में, नेवी में, क्या क्या नाम है आपके इंजीनियर में, तो फिर सब लड़कियां ना ऐसे देखने लग जाएंगे। ये तो गलत बात है भाई, लड़कियों को ऐसा देखना, वैसी नज़र से नहीं देखना चाहिए लड़कियों को। भाई जिसके साथ हुआ है तो वो तो क्या नाम है उनको आगे आना चाहिए।
लेकिन देखने की वजह तो जंतर मंतर बन गया, क्योंकि वो वहाँ से स्टेटमेंट दे रही हैं, अपनी बात रख रही हैं, बात में वो कह रही हैं कि इतनी लड़कियों के साथ हुआ है।
तो उनको ले आओ ना, एक हजार लड़कियों को सामने ले आओ ना, हम उनके साथ में आज भी मैं खुद जाऊंगी उनके साथ में अगर वो प्रूफ लेके आऊंगी तो।
हाँ, तो दूसरी तरफ brijbhushan सिंह भी कह रहे हैं अगर मैं आरोपी सिद्ध होता हूँ तो मुझे फांसी पर लटका दो, लेकिन सबूत तो लाओ।
फिर ये तो बढ़ता जान लग रहा है ना आंदोलन, बढ़ता जान लग रहा है, बढ़ता जान लग रहा है। अरे ये जो ये फेडरेशन है, एक मेरी बात मानो आप, फेडरेशन में जो लोग brijbhushan सिंह है आज तो वो है, कल ना कोई दूसरा आ गया वो कोसा के नाम है, वो, उसको कुछ कागज लिख रखे हैं कि मतलब ये सब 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 कुछ है। ये तो फिर आने वाले सारे जो भी नेता हैं या कोच है या मतलब कोई भी हो, सब एलिगेशन लगेंगे आगे। कल हमारे बच्चे भी बड़े होंगे, हमारे हस्बैंड भी थे,
आप हरियाणा से हैं,
हमारा लड़की भी है, हमारा खुद भी लड़की है।
आप हरियाणा से, हरियाणा हरियाणा की राजनीति को आप काफ़ी करीब से जानती होंगी। आरोप ये भी लग रहा है पहलवानों पे ये जाट वर्सेस ठाकुर की लड़ाई बना रहे हैं, हरियाणा को अलग से।
ना जी ऐसा कुछ नहीं है, जाट जूट का ऐसा कुछ ना है, जाट का तो ऐसा कुछ नहीं है भाई। जाट कौम वही जाट वहाँ अकेली जाट कौम थोड़ी नहीं बैठी है, वहाँ सब बैठे हैं, सारी कौम बैठी है, एक जाट तो बैठा नहीं उधर। उसमें तो फिर हम भी बदनाम हो गए जो हम घर बैठे हैं। जाट बोलोगे हम भी जाट हैं तो कल हम भी बदनाम होंगे कल है।
हाँ, लेकिन आप तो समर्थन नहीं भी कर रही हैं, क्यों कह रही हैं कि भाई न्याय होना चाहिए, सबूत तो दिखाओ। हाँ।
हाँ, मैं तो उनको न्याय होना चाहिए भाई। जखे पहल पहलवान हमें नहीं खाने के देते पे, वो हमारे चाचे ताऊ नहीं है brijbhushan सिंह जी, हम उनको जानते नहीं, हमें उन तो मतलब नहीं किसी चीज़ का। अगर हमारे बच्चे बढ़िया लिखड़ेंगे तो वो खुद ही आगे जाकर बढ़िया लिखड़ेंगे।